देखो अब हम इसका कन्वर्स पार्ट करते हैं। कन्वर्स में अब उल्टा लेके चलेंगे कि एफ स्टार तो हमारे पास क्या है, cyclic ग्रुप है, और हमें प्रूव करके दिखाना है जो हमारा फील्ड है ना एफ, वो कैसा होगा, हमारा फाइनाइट होगा। अब देखो एफ स्टार cyclic है तो कोई ना कोई एलिमेंट उसको जनरेट कर रहा होगा, तो मैंने मान लिया ए एक ऐसा एलिमेंट है एफ स्टार का जिसको क्या कर रहा है, जनरेट कर रहा है। जनरेट का मतलब यही पता है ना, एफ स्टार का हर एलिमेंट ए की पावर में लिखा जाएगा। अब ये कह रहा है if A equal to one, अगर ए वन हो गया तो इसका मतलब क्या हो गया कि एफ स्टार का ऑर्डर किसके इक्वल हो जाएगा, अगर इससे जनरेट हो रहा है तो order of F star equal to order of A, यही प्रूव करके हैं। cyclic में क्या होता है, जिस एलिमेंट से वो जनरेट हो रहा है उसका ऑर्डर हमारे पास ग्रुप के ऑर्डर के इक्वल होता है। यहाँ पे हमारे पास फील्ड है तो ऑर्डर ऑफ ए किसके इक्वल होगा, ऑर्डर ऑफ एफ स्टार के। अगर ऑर्डर ऑफ ए, अगर ए वन है तो वन का ऑर्डर क्या होगा, वन मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है, वन का ऑर्डर कितना होगा, वन। यानी कि एफ स्टार में एक ही एलिमेंट है, एक ही एलिमेंट तो फील्ड में क्या होंगे, दो मेंबर हो जाएंगे, क्योंकि फील्ड में क्या है, जीरो तो है ही है, और एफ स्टार में क्या है, जीरो को छोड़ के और बाकी के एलिमेंट है, तो एफ स्टार में सिर्फ वन है, तो एफ में कितने एलिमेंट हो गए, जीरो भी हो गया और वन भी, तो यहाँ से तो प्रूव हो गया फील्ड फाइनाइट है। तो अब हम ये सपोज करके चलते हैं जो ए है ना हमारा, जिससे वो एलिमेंट जनरेट हो रहा है, एफ स्टार जनरेट हो रहा है, वो वन नहीं है। तो हमारे पास दो केस है। फर्स्ट केस में कहता है कि अगर मान लो फील्ड की करेक्टरिस्टिक हमारे पास क्या है, जीरो है। अब बच्चे देखो, अगर फील्ड की करेक्टरिस्टिक जीरो है, since one belong to F star, अगर वन एफ स्टार में है और एफ स्टार हमारा फील्ड है तो उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी होगा, तो माइनस एफ वन भी किस में होगा, एफ स्टार में। अब देखो जो एफ स्टार है वो किससे जनरेट हो रहा है हमारा, ए से जनरेट हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है, जो माइनस वन है वो भी क्या होगा, ए की कुछ पावर में लिखा जाएगा। Without loss of generality let n greater than equal to one है, यानी कि एन की वैल्यू या तो वन है या वन से ज़्यादा है। अब हमें पता है माइनस वन की पावर टू करने पर भी हमें क्या मिलता है, वन मिलता है। दिस इंप्लाइज माइनस वन की वैल्यू क्या थी, ए की पावर एन थी और पावर टू है तो पावर पावर मल्टीप्लाई हो गई, यानी ए की power two n equal to में वन। और मैंने रिजल्ट बताया हुआ है कि अगर ए की पावर एन करने पर आइडेंटिटी आ जाता है तो ऑर्डर ऑफ या तो एन होगा या एन से लेस होगा, तो यहाँ पे ऑर्डर ऑफ ए या तो टू एन होगा या टू एन से लेस। लेकिन वो कह रहा है चाहे कुछ भी हो, टू एन ही एक फाइनाइट नंबर, चाहे उससे भी हमारे पास क्या हो लेस हो, तो क्या रहेगा, ऑर्डर ऑफ फाइनाइट आ गया। अगर वो ऑर्डर ऑफ ए फाइनाइट है तो एफ स्टार का ऑर्डर तो ऑर्डर ऑफ ए के इक्वल है। अगर ये कोई फाइनाइट नंबर तो एफ स्टार का ऑर्डर भी कितना हो जाएगा, फाइनाइट। अगर ये फाइनाइट है तो एफ में एक मेंबर एक्स्ट्रा ही तो है, तो फाइनाइट में एक ऐड कर दूंगी तो भी फाइनाइट ही रहेगा। सिंस करेक्टरिस्टिक फील्ड की जीरो थी, देन हमें पता है कि प्राइम सब फील्ड हमारे पास दो ही होते हैं, या तो जेड पी या फिर हमारे पास क्या होता है क्यू। लेकिन अगर फील्ड की करेक्टरिस्टिक जीरो है ना तो प्राइम सब फील्ड किसके इक्वल होता है हमारे पास, क्यू के इक्वल होता है। आल्सो प्राइम सब फील्ड की बात हो रही है तो पी एफ का सबसेट होगा, लेकिन पी तो क्यू की आइसोमॉर्फिक है, तुम तो कह रहे हो कि फील्ड फाइनाइट है और क्यू तो हमारे पास इनफाइनाइट। देखो हमारे पास क्यू तो कैसा है, काउंटेबल है, और तुम कह रहे हो फील्ड फाइनाइट, तो काउंटेबल सेट फाइनाइट में थोड़ा ना कंटेन कर सकता है, तो ऐसी तो हमारे पास क्या होगा, ये केस पॉसिबल ही नहीं होगा। ठीक है, वैसे तो ऑर्डर ऑफ एफ यहाँ से हमारे पास फाइनाइट आ गया था, तो प्रूफ तो यहाँ से भी हो जाता है कि मैडम आप तुम सोचोगे कि मैडम आपको तो यही प्रूव करके दिखाना था कि हमारे पास फ़ील्ड कैसा है, फाइनाइट है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास अगर आप इससे करना चाहोगे, देखो सिंस करेक्टरिस्टिक हमारे पास फ़ील्ड की क्या है, ज़ीरो है, तो ये कह रहा है प्राइम सब फ़ील्ड पी होगा of F, prime sub field P of F, वो किसका आइसोमॉर्फिक होगा, क्योंकि क्यू का ऑर्डर तो इनफाइनाइट है और पी का ऑर्डर यहाँ से क्या हो रहा है, फाइनाइट हो रहा है, तो यहाँ ये तो कॉन्ट्राडिक्शन आ गई ना पी में, यानी कि फाइनाइट चीज़ इनफाइनाइट के इक्वल नहीं हो सकती। इसका मतलब क्या है, जो आप ये केस लेके चलो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। सेकंड केस में देखो कि अगर फील्ड की करेक्टरिस्टिक नॉन जीरो है देन वी मस्ट है, अगर फील्ड की दो ही करेक्टरिस्टिक हो सकती हैं, या तो हमारे पास क्या होगा, पी होगा या फिर उसकी जीरो होगी, जीरो तो है नहीं, तो करेक्टरिस्टिक फील्ड की पी होगी। और हमें पता है जब फील्ड की करेक्टरिस्टिक प्राइम नंबर होते हैं किसके आइसोमॉर्फिक होता है, उसका प्राइम सब फील्ड जेड पी के, यानी कि जेड पी के आइसोमॉर्फिक होगा, जेड पी में कितने एलिमेंट होते हैं, पी एलिमेंट, तो ऑर्डर ऑफ पी कितना आ गया, पी आ गया। सिंस ए क्या है, वन के इक्वल नहीं है, तो ए माइनस वन कैसा होगा, नॉन जीरो, और नॉन जीरो हमें पता है फील्ड में बिलोंग करता है, और हमें ये भी पता है फील्ड के नॉन जीरो एलिमेंट किसमें जाता है, एफ स्टार में जाते हैं, और एफ स्टार किससे जनरेट है, ए से जनरेट है, तो ए माइनस वन भी क्या लिखा जाएगा, ए की कुछ पावर में लिखा जाएगा, कुछ पावर में हमने क्या किया, लिख दिया, ठीक है। तो ये बन गया ए की power n minus a plus one equal to में जीरो। इसका मतलब ए ने इस तरह की पॉलिनोमियल को क्या कर दिया, सेटिस्फाई कर दिया, जहाँ पे हमारे पास जो मेंबर है वो फील्ड से जा रहे हैं और फील्ड हमारे पास क्या है यहाँ पे जेड पी है, ठीक है। तो ए क्या हो गया हमारे पास, ए ने इस पॉलिनोमियल को सेटिस्फाई कर दिया, ए कैसा हो गया, एल्जेब्राइक हो गया ओवर पी। और हमने ये थ्योरम की थी, अगर ए एल्जेब्राइक है, ए के एक एलिमेंट एल्जेब्राइक है ओवर एफ, ओवर एफ, तो degree of f of a over f is equal to degree of minimal polynomial of a over f, ठीक है, यही पढ़ा था। तो यहाँ पे देखो ए एल्जेब्राइक है ओवर पी, तो डिग्री ऑफ ओवर जिसके होता है ना, ओवर, ओवर एफ था तो एफ ऑफ ए लिखा गया, ओवर पी है तो यहाँ पे क्या लिखा P of a over p, degree of minimal polynomial of a over p. हमने मान लिया वो क्या है हमारे पास, degree of minimal polynomial a की क्या है, आर है। अगर आर है इसका मतलब क्या है, पी ए के बेसिस में आर एलिमेंट्स है ओवर पी। ओवर पी का मतलब क्या है, जो स्केलर जाएंगे वो कहाँ से जाएंगे, पी से जाएंगे। अब देखो मैंने मान लिया बेसिस के अंदर क्या है, आर एलिमेंट्स है, क्योंकि आर ही मान के चले हैं डायमेंशन। अगर आर एलिमेंट तो इनको लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखूंगी, और लीनियर कॉम्बिनेशन जो स्केलर जाएंगे वो कहाँ से जाएंगे, इस पी से जाएंगे ना, और पी किसका आइसोमॉर्फिक है, जेड पी के, यानी कि इसके पास इस एलिमेंट को भी कैसे चूज कर सकते हैं, जीरो वन टू यहाँ तक चूज कर सकती हूँ। अगली में भी क्या है, लैम्डा टू बी इनमें से कुछ होगा, लैम्डा आर भी इनमें से कुछ होगा, यानी कि इसको भी चूज करने के पी ऑप्शन, इसको भी चूज करने के पी ऑप्शन, इसको भी चूज करने के पी ऑप्शन। इसका मतलब क्या है, हर एक लैम्डा आई को चूज करने के पी ऑप्शन। इसका मतलब जो टोटल एलिमेंट्स हो गए, हमने फर्स्ट थ्योरम की थी, पी ए के अंदर जो टोटल एलिमेंट्स हो गए ओवर पी वो कितने हो गए, पी की पावर are. इसका मतलब जो order of P of a हो गया हमारे पास, देखो now zero belongs to P of A and every non zero element of F being a power of A. हमें पता है कि एफ के जितने भी नॉन जीरो एलिमेंट है वो क्या है, ए के कुछ पावर में लिखे जा रहे हैं ना, तो इसका मतलब क्या हो गया, देखो यहाँ से चीज लिख रहा है कि एफ स्टार ए से जनरेटेड है और ए पी ए में है, ए क्या है, पी ए में है। एफ स्टार, एफ स्टार में कौन है, ए।